गुड मॉर्निंग क्लास, मैं अमृता टोप्पो, क्लास थ्री की हिंदी टीचर। सभी अपना व्योम हिंदी व्याकरण बुक निकालेंगे और चैप्टर टू खोलेंगे। चैप्टर टू लिपि और वर्णमाला। चैप्टर टू में हम लोगों ने लिपि और वर्णमाला पढ़ लिया और उसमें वर्णों के भेद, संयुक्त अक्षर, संयुक्त व्यंजन और स्वरों की मात्राएँ। यह है स्वरों की मात्रा। ये सभी हम लोगों ने पढ़ लिए, सभी को समझ में आ गया होगा। आज हम लोग फिर आगे बढ़ेंगे। पेज, सभी पेज नंबर सिक्सटीन खोलेंगे। Page number sixteen, page number sixteen में हम लोग स्वरों की मात्राएँ पढ़े। सबसे नीचे है स्वरों की मात्राओं के नीचे है अनुस्वर, चंद्रबिंदु और विसर्ग। अनुस्वर, चंद्रबिंदु और विसर्ग। ये है अनुस्वर। अनुस्वर ये वर्ण के ऊपर में होती है। ये चंद्रबिंदु, ये है, ये आ के ऊपर में है चंद्रबिंदु, ये भी वर्ण के ऊपर में मात्रा दी जाती है। और ये है आह विसर्ग, ये दाहिनी ओर दो बिंदु डाली जाती है, इसे बोलते हैं विसर्ग। जिस प्रकार यहाँ देख रहे हैं आप लोग, ये है अंग चंद्रबिंदु और ये है विसर्ग। ये है अंग चंद्रबिंदु, ये है विसर्ग। ये अंग और चंद्रबिंदु ये वर्ण के ऊपर में मात्रा दी जाती है। और ये है विसर्ग, विसर्ग का दाहिनी ओर, ये वर्ण के दाहिनी ओर दी जाती है। इसे आ में अनुस्वर अंग, आ में चंद्रबिंदु, यह है आह, यह है आ विसर्ग आह। यहाँ पर देखिए वर्ण के ऊपर ये है वर्ण का का अनुस्वर वर्ण के ऊपर दी जाती है और चंद्र बिंदु भी वर्ण के ऊपर। और यह है आह, ये है विसर्ग, ये है दाहिनी ओर दी जाती है। और अभी हम लोग पढ़ेंगे छोटा ऊ और बड़ा ऊ की मात्रा रा में किस प्रकार दी जाती है और ऐसे साधारण में किस प्रकार उसका यूज़ करते हैं और रा में किस प्रकार यूज़ करते हैं, उसे मैं अभी समझाने जा रही हूँ, सभी ध्यान देंगे। यहाँ पर देखिए, जैसे तुम कुछ गुण सुन, कूल, चूर, पोत, सुत। ये है छोटा ऊ की मात्रा, ये लाइन का है सब छोटा ऊ की मात्रा, ये है बड़ा ऊ की मात्रा। ये है तुम कुछ गुण सुन, यह है बड़ा ऊ की मात्रा, कूल, चूर, पोत, सुत। और यहाँ हम लोग देखेंगे ये है छोटा ऊ और ये है बड़ा ऊ। छोटा ऊ और बड़ा ऊ को राम में हम लोग किस प्रकार यूज़ करेंगे उसे ध्यान से आप लोग देखेंगे, मैं कॉपी में समझा रही हूँ। जैसे यहाँ आप लोग ध्यान से दे, देखिए, ये है छोटा ऊ और ये है बड़ा ऊ। छोटा ऊ की मात्रा रा के बगल में लगती है और बड़ा ऊ की मात्रा भी रा के बगल में लगती है। जैसे यहाँ देखिए ये रा, ये रा के बगल में लगी हुई है, ये छोटा ऊ की मात्रा है। यहाँ पर देखिए आ, रा में छोटा ऊ की मात्रा, अना, अरुण, आ, रा में छोटा ऊ की मात्रा, ना, अरुण। जैसे यहाँ देखिए ये है रा और इसमें इस प्रकार का यहाँ खींचा गया है, ये है छोटा ऊ की मात्रा। और यह है छोटा ओ की मात्रा रू। जैसे यहाँ देखिए अरुण, उसी प्रकार ये है बड़ा ओ की मात्रा, ये रुपेश, ये रू, ये बड़ा ओ की मात्रा दिया गया है रा में, इसको ऐसे गोल करके इस प्रकार खींचते हैं। बड़ा ओ की मात्रा में ये गोल करके इस प्रकार मात्रा लगाया जाता है रा में। सभी मात्राएं व्यंजन के कोई दाईं तरफ और कुछ बाईं तरफ, कोई ऊपर में, किंतु रा में हमेशा ये बीच में या मिडिल में खींची जाती है। जिस प्रकार यहाँ पर हम लोग कल में पढ़े स्वरों की मात्राएं, कल में हम लोग पढ़े स्वरों की मात्राएं, यहाँ देखिए स्वरों की मात्राएं। ठीक, आज हम लोग फिर इसे रिवीजन करते हैं। जैसे यहाँ पर स्वर है, ये स्वर है, ये स्वरों की यहाँ मात्राएं दी हुई है। ये आ की मात्रा हमेशा व्यंजन के दाईं ओर होती है और छोटी ई की मात्रा हमेशा व्यंजन के बाईं ओर होती है। बड़ी ई की मात्रा हमेशा व्यंजन के दाहिनी ओर होती है और छोटी ऊ और बड़ी ऊ की मात्रा हमेशा वर्ण के नीचे लगी रहती है और ए और आई की मात्रा वर्ण के ऊपर में लगी रहती है, वर्ण के ऊपर में लगाते हैं ए और आई की मात्रा। और ओ और औ की मात्रा वर्ण के दाहिनी ओर लगाई जाती है, वर्ण के दाहिनी ओर। जैसे यहाँ देखिए आ, ये है का के दाहिनी ओर, का में आकार का, और ये है बाईं ओर, का में हर्षी की, और ये है दाहिनी ओर, का में दीर्घ की, और ये छोटा उ और बड़ा उ हमेशा वर्ण के नीचे रहती है। इस प्रकार हम लोगों ने कल भी ये पढ़ लिया, सभी बच्चों को समझ में आ गया होगा। और ये अंग, चंद्रबिंदु और आ, ये अंग और चंद्रबिंदु हमेशा वर्ण के ऊपर में लगी रहती है। और विसर्ग, इसे पढ़ते समय आह का उच्चारण करते हैं, ये हमेशा वर्ण के दाहिनी ओर लगी रहती है। और उ, छोटा उ और बड़ा उ, यहाँ देखिए वर्ण में, सभी वर्ण में ये छोटा उ और बड़ा उ नीचे लगी रहती है और इसका उच्चारण इस प्रकार होता है। छोटा उ का उच्चारण छोटा होता है, तुम, कुछ, गुण, सुन। और ये बड़ी उ की मात्रा कूल, चूर, पूत, सूत, इसका उच्चारण लंबा होता है। और यहाँ देखिए छोटा उ और बड़ा उ, ये रा में किस प्रकार हम लोग यूज़ करते हैं, किस प्रकार लिखते हैं। यहाँ देखिए छोटा उ की मात्रा जैसे अरुण, रुपया, रुकना, रुचि। और यहाँ बड़ी उ की मात्रा रूपा, रूठना, अमरूद, रूपवन। यहाँ देखिए यह है रा में किस प्रकार हम लोग उ और बड़ी उ की मात्रा यूज़ करते हैं। यह है बड़ी छोटी उ की मात्रा और यहाँ है बड़ी उ की मात्रा। इस लाइन में सब छोटी उ की मात्रा है। देखिए यहाँ पर रा में किस प्रकार दिया गया है, इसका उच्चारण कैसा होता है, अरुण, रुपया, रुकना, रुचि। और यह है बड़ी उ की मात्रा, रूपा, रूठना, अमरूद, रूपवन। और यहाँ देखिए ये छोटा उ और बड़ा उ, ये व्यंजन के नीचे की ओर दी जाती है, किंतु रा में हमेशा रा का बीच में होता है। जिस प्रकार यहाँ देखिए ये है छोटा उ, ये है बड़ा उ। हमेशा छोटा उ और बड़ा बड़ा उ में रा की मात्रा रा के बगल में होते हैं, दाहिनी ओर। उ की मात्रा रा के बगल में लगती है और बड़ा उ की मात्रा भी रा के बगल में लगती है। जैसे यहाँ देखिए अरुण, ये रा देखिए, यहाँ पर रा देखिए, रा के बीच में है, ये रा के बीच में है ये रा में ये इस प्रकार है, ये रा लिखेंगे, फिर यहाँ से इस प्रकार खींचेंगे। रा में छोटा उ की मात्रा रू और ये है बड़ी उ की मात्रा। इस प्रकार ये रा खींचेंगे, फिर इसमें यहाँ से गोल करके ये है रू, बड़ी ऊ की मात्रा। इस प्रकार लिखा जाता है रा के बगल में यहाँ पर, जैसे रूपेश। इस प्रकार आप लोगों ने ज़रूर ध्यान से देख सुन रहे हैं, सबको समझ में आ गया होगा। और सभी इसे घर में अच्छी तरह प्रिपेयर करेंगे, ध्यान देंगे और पढ़ने की कोशिश करेंगे। फिर हम लोग कल मिलेंगे, कल हम लोग क्वेश्चन आंसर करेंगे। धन्यवाद।